नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। निफ्टी और बैंक निफ्टी के इंडिया में सबसे सिंपल price action analysis में फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। देखो मेरा है ना ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा कल का वीडियो जाके देख लो, मैंने उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बोली थी, वही चीज आज निफ्टी में हुई है जो मैं आपको याद दिला दूं। निफ्टी है ना, देखो ये 27 अक्टूबर की 1 आवर की कैंडल यहां से स्टार्ट हो रही है। मल्टीपल कैंडल 1 2 3 4 5, करीबन 5 घंटे समझ लो, करीबन 5 घंटे वो कैंडल ज्यादा मूव नहीं हुई, समझ रहे हो आप। करीबन 4 घंटे बोलो ना, 4 घंटे बोलता हूं, चलो करीबन 4 घंटे के आसपास, और लास्ट 1 आवर में उसने थोड़ा डाउन, मार्केट थोड़ा गिर गया, ठीक है। एक्चुअली एक माउस ट्रैप स्ट्रेटेजी मैंने बनाई हुई है, उसमें मैंने बोला था कि कई बार प्राइसिंग स्टक हो जाती है, जब स्टक हो जाती है तो या तो वो ऊपर की तरफ जाती है या तो वो नीचे की तरफ जाती है, ठीक है। यहाँ पे क्या है कि उसको ऊपर की तरफ जाने ही नहीं दे दिया जा रहा था, तो चांसेस ज्यादा थे कि वो नीचे की तरफ जाएंगे, ठीक है। दूसरी एक बात, कल का वीडियो देखो ना तो मैंने एक चीज बोली थी, वो मैं चीज आपको याद दिलवाता हूँ। कल है ना मार्केट क्लोज हुआ था कुछ यहाँ पे, ये कैंडल पे 18,308 पे, ठीक है, 18,308 पे क्लोज हुआ था। तो मैंने थोड़ा अफसोस जताया था कि ये कैंडल को कम से कम मार्केट क्लोज करता और उसके ऊपर क्लोज होता ना 18,314-15, तो मैं ज्यादा खुश होता। मैंने ये एक पॉइंट बोला था, ठीक है, और फिर मैंने बोल दिया कि चलो जाने दो, कोई बात नहीं। उसका कुछ मीनिंग था, क्योंकि यहाँ पे देखो वही चीज के आगे पीछे 10-15 पॉइंट करके वो आगे नहीं जा पाया। ये पिछले 2 दिनों का यहाँ पे हाई था, वो क्रॉस कल भी नहीं कर पाया था और आज उसके ऊपर स्टेबिलिटी नहीं दे पाया। और एक्चुअली आज मैं क्या चाहता था पता है, कि कम से कम ये 18,315 के ऊपर क्लोज दे, ये कैंडल के ऊपर क्लोज दे, पर वो नहीं दे पाया। तो कहीं ना कहीं उसको ये स्ट्रगल हो रही है, समझ रहे हो आप। ये कल मैंने सिर्फ एक ही सेकंड में पोज लेके ये अफसोस थोड़ा मैंने जताया था कि अरे इसको क्लोज होना चाहिए था, पर वो नहीं हुआ। तो आज जब ये मैं मार्केट देख रहा था तो मैंने सबसे पहला ऑब्जर्वेशन ये था कि मार्केट यहाँ से ऊपर जा ही नहीं रहा है, उसको स्ट्रगल हो रही है, समझ रहे हो। मार्केट अगर यहाँ से मतलब ऊपर नहीं जा रहा है तो मैं बाई की पोजीशन में क्यों जाऊंगा, समझ रहे हो। मैं वेट करूंगा, वेट करूंगा, वेट करूंगा, वेट करूंगा, क्योंकि हमारी बाय ऑन डिप स्ट्रेटेजी है, समझ रहे हो। तो ये एक थिंकिंग होता है जब आप प्राइस एक्शन ट्रेडिंग करते हो तो, कि मार्केट कैसे खुलता है और क्या वो मेजर चीज़ों पे स्टेबलाइज होता है कि नहीं होता है, और वहाँ पे उसको स्ट्रगल आ रही है। बट एक अच्छी बात कि अगेन मार्केट 18,000 के ऊपर 18,180 के आसपास क्लोज हुआ है। जिन जितनी जितनी बार मार्केट 18,000 के ऊपर क्लोज होगा उतनी उतनी बार हमारे लिए पॉजिटिव है। मतलब हम लॉन्ग टर्म में बाय ऑन डिप स्ट्रेटेजी अभी भी फॉलो कर सकते हैं। जितनी जितनी बार निफ्टी में करेक्शन आएगा मैं बाय ऑन डिप्स फॉलो करता रहूंगा जब तक 18,000 या तो उसके नीचे का लेवल मतलब 17,900 टू 17,800 तोड़ता नहीं है तो ऊपर की तरफ इसको 18,315 पे स्टेबलाइज होना पड़ेगा। बाद में हम 18,600 या तो 18,500 के दूसरे लेवल की बाद में बात करेंगे। बट जब से ये थोड़ा करेक्शन चालू हुआ है तब से मैंने बोला था कि जो लोग नॉन डायरेक्शनल सेलर्स है, जो लोग डेल्टा न्यूट्रल वाले हैं, उनके लिए ये बहुत फायदा कारक है, क्योंकि हमारे पास एक ऊपर की रेंज आ गई है निफ्टी की और एक नीचे की रेंज आ गई है। इन दोनों रेंज को बिठा के हम वीकली और मंथली एक्सपायरी में जब भी जब भी हमको प्रीमियम ज़्यादा मिलता हो, जब भी हमारा स्ट्रेडल ज़्यादा हो, तब तक हम स्ट्रेटेजी बना के डेल्टा न्यूट्रल स्ट्रेटेजी करके थेटा डीके का फायदा उठा के प्रीमियम खा सकते हैं। ये बहुत सिंपल है और मार्केट में ऐसी बहुत सारी स्ट्रेटेजीज है जिससे कि आप ये कर सकते हो। रिसेंटली मैंने आयरन कॉन्डर स्ट्रेटेजी बताई थी और उसके एडजस्टमेंट भी बताए थे, जिसमें सिर्फ आप डेल्टा, सिर्फ डेल्टा को वॉच कर करके आपको एडजस्टमेंट कर करके आगे चले जाना है। तो निफ्टी थोड़ा सा स्टेगनेंट लग रहा है हमको, स्टेगनेंसी का फायदा उठाओ और थेटा डीके का बैठा बैठा पैसा कमाने लगो। ठीक है, मैंने आपको रेंज भी दे दी है। बात करते हैं बैंक निफ्टी में। बैंक निफ्टी में भी इंटरेस्टिंग चीज क्या हुई है कि बैंक निफ्टी में भी जहां से 27 तारीख स्टार्ट हो रही वहां पे क्या हुआ कि उसको भी आर्ली कैंडल का हाई नहीं तोड़ा। और आर्ली कैंडल को मैं कंपेयर करूं तो पिछले काफी दिन के कैंडल के वो करीब करीब ही है कि जो उसको ऊपर क्रॉस ही नहीं करने दिया। तो ये सुबह सुबह मेरे लिए एक बहुत अर्ली सिग्नल है कि इसको ऊपर नहीं जाने दे रहे हैं। तो हम बाय ऑन डिप्स मुझे करना हो तो मैं इंट्राडे में नहीं कर सकता, पोजिशनल की बात अलग है, पर इंट्राडे में अगर मैं डायरेक्शनल ट्रेडिंग करूंगा बाय ऑन डिप्स तो मैं नहीं कर सकता। दूसरी बात, ये इतना भी गिरा नहीं है, 200-300 पॉइंट आज गिरा है तो दैट इज ओके, क्योंकि काफी सारी बार 700 पॉइंट, 1200 पॉइंट की, 800 पॉइंट की मूवमेंट ये दे चुका है। अगेन बैंक निफ्टी में भी बाय ऑन डिप स्ट्रेटेजी चालू रहेगी। नीचे की तरफ इमीडिएट सपोर्ट उसको मिल रहा है, मैं आपको बता दूं चालीस हजार दो सौ, चालीस हजार दो सौ पे एक बहुत बड़ा उसका सपोर्ट है, क्योंकि यहाँ से वो गैप अप हुआ था, तो मैं उसको एक बहुत बड़ा सपोर्ट मान रहा हूँ।
इसके इर्द गिर्द आता है तो मैं सीधा बाय ऑन डिप्स में पोजिशनल ट्रेडिंग भी करना स्टार्ट कर दूंगा। बैंक निफ्टी में डायरेक्शनल ट्रेडिंग अभी ज्यादा फायदा कारक है, निफ्टी में नॉन डायरेक्शनल ट्रेडिंग हमको ज्यादा फायदा दे रहा है, ठीक है। दूसरी बात, एक बहुत अच्छी चीज मैं आपको बताऊं, बहुत बड़ा लेसन आप लोगों को लेने की जरूरत है। एसबीआई ने आज हाई मारा करीबन 525 का, ठीक है। अब मेरे वीडियो 3-4 दिन के जाके देख लो, ठीक है ना। मैंने बोला था कि जैसे ये 508 के ऊपर क्लोज होगा, और ये मैंने ये कैंडल्स के ऊपर से बोला था, और यहाँ पे उसको एक दो बार परेशानी हुई थी। मैंने जब जब बोला था कि जैसे ये 508 के ऊपर क्लोज होगा वहां पे स्टेबिलिटी दर्शाएगा, ये बहुत ही बहुत ही अच्छी तरह से अपनी जर्नी स्टार्ट करेगा। अब सोच लो कि 508 के ऊपर उसने एक दो बार स्ट्रगल की, बाद में वो क्लोज हुआ तो 525 27 तक आज उसने हाई मारा। और ये मेरे पिछले 3 दिन के वीडियो में जाके देख लो, ये पूरा रिसर्च मैंने आप लोगों को बताया था। मुझे काफी लोगों के मैसेज आए कि जिन लोगों ने एक, एक अच्छी पोजिशनल ट्रेडिंग इसमें की और काफी सारे लोगों ने प्रॉफिट बुक किया और काफी सारे लोग अभी भी उसको होल्ड कर रहे हैं। देखो ये सिंपल सिंपल प्राइस एक्शन चीजें होती हैं कि जो अगर हम 70% भी राइट हो हमारे एनालिसिस में, 60% भी राइट हो और अच्छा रिस्क रेशियो डाले तो हमको पोजीशन मिल सकती है। किसी की TIPS के किसी भी कॉल्स पे हमको जाने की जरूरत नहीं है। मुझे जब यूनिक यूनिक चीजें दिखती है तो वो मैं, मैं आपको रूबरू कराता हूँ। आपको ऐसा लग रहा है कि सर आप सच बोल रहे हैं या तो झूठ बोल रहे हैं, तो मेरा प्रीवियसली वीडियो में जाके सब कुछ आप टेली कर सकते हो, ठीक है। आज दो अलग तरीके के स्टॉक लेते हैं। मैंने क्या किया इस बार है ना, निफ्टी नेक्स्ट 50 में से दो स्टॉक लिए, क्योंकि निफ्टी थोड़ा गड़बड़ा गया है अभी, तो उसमें मुझे ज्यादा अच्छे ट्रेंड नहीं दिख रही है जब तक वो फिर से एक अच्छा एक स्ट्रॉन्ग जोन एस्टेब्लिश नहीं करता। अब मैकडोवेल्स की ले लेते हैं। अब मैकडोवेल्स मैंने क्यों लिया, मैकडोवेल्स का ये 1 आवर का चार्ट है, आज ही उसने कुछ 5% ऊपर जंप मार लिया। तो यहाँ पे भी ये मुझे वॉल्यूम बहुत अच्छा लगा, वॉल्यूम अच्छा लगा। और यहाँ पे मैं एक बात बताता हूँ कि जब तक 865 को वो तोड़ता नहीं है, उसके ऊपर रहता है, तो जब भी जब भी इसमें करेक्शन आता है तो आप बाय कर सकते हो, और कैपिटल अच्छी हो तो आप एग्रेसिवली इसमें इसमें ट्रेडिंग कर सकते हो। बट आप एनालिसिस की पैटर्न देखो कि ये मैंने क्यों लिया, जब तक मुझे एक स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम का इंडिकेटर नहीं मिला तब तक मैंने इसको नहीं लिया था, ठीक है। अब इसका एक वीकली चार्ट भी देख लेते हैं। वीकली चार्ट देखो ओवरऑल कैसा जा रहा है, ओवरऑल अप जा रहा है, काफी कम वीक में ही उसको परेशानी हुई है। और जो लास्ट वीक में ये 6% गिरा था तो आज एक ही दिन में 5% उसने रिकवर कर लिया, समझ रहे हो। मतलब यहाँ पे पूरी बायर्स की फाइटिंग चल रही है। तो हमको 865 का लेवल को वॉच करना है, जब तक वो लेवल प्रोटेक्टर रहता है, जब तक उस लेवल के आजू बाजू आता है वो तोड़ता नहीं है, हम इसमें बाय ऑन डिप स्ट्रेटेजी करके पैसा कमा सकते हैं। इसको भी हम ट्रैक करते रहेंगे, ठीक है। फिर बात आती है मेरिको। मेरिको वैसे इन्वेस्टमेंट भी मैंने उसमें किया हुआ है, मैंने लोगों को भी बोला हुआ है। मेरिको की बात कर लेते हैं कि मैंने मेरिको को क्यों लिया। देखो मेरिको ने एक दो दिन पहले यहाँ से जंप मारा है, तो वो लेवल कौन सा है, तो कि 565, 560 है तो 565 का लेवल वो बोलता हूँ। 565 का लेवल इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट था क्योंकि मल्टीपल चैनल्स बनी थी। देखो कितनी कैंडल थी, कितनी कैंडल थी, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात आठ कैंडल को तोड़ के वो ऊपर गया है, बाद में वो करेक्ट हो रहा है। तो यहाँ पे भी 565 का लेवल उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते है और यहाँ पे बहुत बड़ा वॉल्यूम आकर बाद में वो ऊपर गया है। तो इसको मैं फटाक से अपने ट्रैक में ले लूंगा। मैं देखूंगा कि अगर ये नीचे के साइड 565 तो अगर आसानी से नहीं तोड़ता है वॉल्यूम के साथ तो वहां पे भी मैं बाय ऑन डिप्स करके इसमें अच्छी तरह से मैं ट्रेड कर सकता हूँ। समझ रहे हो किस तरह से सोचना है, किस तरह से छोटी-छोटी बातों को पहचानना है। और निफ्टी में जैसे बोला था कल ही मैं है ना वन परसेंट थोड़ा डिसअपॉइंट हो गया था कि अरे यार ये 18,314 पे क्लोज हो जाता तो मजा आता, पर उसने नहीं किया और आज थोड़ा ही वीकनेस उसने बता दिया। ठीक है, अभी भी ओवरऑल ट्रेंड में मुझे बहुत बड़ा कुछ चेंज नहीं दिख रहा है मार्केट में। बहुत ज़्यादा चिंता करने के लिए तो एग्रेसिवली शॉर्ट होने की ज़रूरत नहीं है। जिस जिस तरह से हमको बिहेवियर मिल रहा है उस तरीके से हम आगे जाने की ट्राई करेंगे। दूसरा, मैं थोड़ा लिक्विडिटी में कमी देख रहा हूँ। दोनों के निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों के ट्रेंड थोड़े अच्छे हैं, पर थोड़ी लिक्विडिटी अचानक कम हो गई है अलग-अलग रीजंस की वजह से। जैसे ये लिक्विडिटी वापस आएगी मार्केट में बहुत अच्छा अपने को पुश मिलने वाला है। ठीक है, थोड़ा और मैं बात कर दूंगा लिक्विडिटी के दूसरे वीडियो में। यहीं पे वीडियो आज का एंड करते हैं। I hope कि काफ़ी सारे लोग सीख रहे होंगे। मैं यही हर बार कहता हूँ कि किसी की TIPS फॉलो मत करो, किसी का ट्रेडिंग फॉलो मत करो, किसी के कॉल्स फॉलो मत करो। किसी की TIPS फॉलो करने से कभी भी आप अपने घर में पैसा नहीं ला सकते हैं। कोई भी टेक्निकल क्वेश्चन हो तो मुझे ईमेल या Whatsapp कर दो। और stock market में सही तरीके से आगे बढ़ना हो तो वेबसाइट विजिट कर लो, paisa to banega कि ऐप डाउनलोड कर लो। नए लोगों के लिए एक डेढ़ लाख रुपए के कोर्सेज मैंने फ्री दिए हैं। बाद में आप स्ट्रेटेजी स्पेसिफिक कोर्सेज ऑप्शन से लेके इंट्राडे से लेके काफी सारी चीजों के ज्वाइन कर सकते हो। It's up to you कि आप COACHING में कितना बिलीव करते हो और आप थोड़ा पेशेंस के साथ सीखना चाहते हो कि नहीं चाहते हो। मिलते रहेंगे अलग-अलग वीडियो में, थोड़ी बहुत इंसाइट्स मैं आपको नई नई देता रहूंगा ताकि आप ज़्यादा सोच सके, उसको इम्प्लीमेंट कर सके, वो भी एक बहुत ज़रूरी है। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए I wish you lots of love and happiness.